प्रधानमंत्री मोदी के फोन कॉल का यह ऑडियो पूरे हिमाचल में वायरल है। प्रधानमंत्री ने यह कॉल बीजेपी के पूर्व सांसद और बगावत कर फतेहपुर सीट से निर्दलीय चुनाव लड़ रहे Kripal Parmar को किया। Kripal Parmar फोन पर ही पीएम मोदी को बता देते हैं कि उनकी बगावत की वजह पार्टी अध्यक्ष जेपी नड्डा है। Kripal Parmar नड्डा से इतने आहत हैं कि प्रधानमंत्री के फोन कॉल के बाद भी निर्दलीय चुनाव लड़ रहे हैं।
चालीस बतालीस साल में जिस आदमी ने कुछ नहीं मांगा, जो मिल गया तो मिल गया, नहीं मिला तो नहीं मिला, जिस आदमी ने कोई विवाद नहीं खड़ा किया, जिस पर कोई आरोप नहीं है, शांति से शालीनता से पार्टी का काम करता है। अगर मैं इस हालत में पहुंचा हूं, मुझे इतना मारा गया कि मेरा एहसास खत्म हो गया और जब मेरे भगवान की कॉल आई तो मैं उसको जवाब देने के काबिल नहीं रहा था। मैं लड़ रहा हूं क्योंकि परिस्थितियां ऐसी पैदा कर दी थी। मैंने उस दिन मोदी जी को भी कहा कि अगर आपका ये कॉल एक दिन पहले आ जाता, क्योंकि उनतीस को विड्रॉल थी तीन बजे तक, अगर तीन बजने को पाँच मिनट पे भी आ जाता तो मैं उनकी बात पूरी भी ना सुनता, मैं कहता जी हो गया और मैं विड्रॉ कर लेता। लेकिन उन्होंने कहा कि मुझे आज बताया गया। उस वक्त मेरा बैलेट पे नाम आ चुका था, विड्रॉल का समय खत्म हो चुका था।
पूरे हिमाचल में बीजेपी के 21 बागी चुनाव लड़ रहे हैं, जिसमें तीन मौजूदा और पांच पूर्व विधायक शामिल हैं। ज्यादातर बागी अपनी बगावत के लिए जेपी नड्डा को ही दोषी ठहरा रहे हैं। बीजेपी राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा के लिए हिमाचल चुनाव उनकी प्रतिष्ठा का सवाल है। यही वजह है कि अपने गृह राज्य हिमाचल में वो अब तक 50 से ज्यादा सभाएं कर चुके हैं। ये तस्वीरें शिमला के मॉल रोड की हैं, जहां विश्व के सबसे बड़ी पार्टी बीजेपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा दुकान दुकान जाकर पर्चे बांट रहे हैं। जेपी नड्डा बीजेपी के हर चुनावी प्रोग्राम में नजर आते हैं। बीजेपी का घोषणा पत्र भी नड्डा ने ही लॉन्च किया। रैलियों में नड्डा राम मंदिर, 370 यूनिफॉर्म सिविल कोड से लेकर बीजेपी की हर योजना को लेकर वोट मांग रहे हैं।
मैं कहता हूं कि डबल इंजन की सरकार चाहिए हमें, और डबल इंजन की सरकार जब जब नहीं रहती है तो विकास रुक जाता है। पहिया एक निकल जाए तो गाड़ी लड़खड़ा जाती है।
कांग्रेस भी जानती है कि बीजेपी के बागी उनके लिए सत्ता की सीढ़ी बन सकते हैं। यही वजह है कि हर रैली में नड्डा का नाम लेकर बीजेपी को चिढ़ा रहे हैं।
अभी उस दिन प्रधानमंत्री जी बात कर रहे थे परमार साहब, बैठ जाओ। परमार साहब ने अपना दुख व्यक्त किया, पंद्रह साल नड्डा जी ने मुझे तंग किया है। सब लोगों ने वीडियो देखा है।
नड्डा साहब से नाराज हो गए इक्कीस लोग बागी हो भारतीय जनता पार्टी में चुनाव लड़ रहे हैं। अड़सठ तो सीट है, इक्कीस लोग बागी लड़ रहे हैं। तो रिजल्ट क्या आएगा ये पता है सबको।
जेपी नड्डा भी काफी आक्रामक हैं। नड्डा प्रचार के आखिरी दिन फतेहपुर विधानसभा में रैली कर रहे हैं, जहां से बागी Kripal Parmar बीजेपी के खिलाफ नड्डा को चुनौती देते हुए मैदान में हैं। जेपी नड्डा का गृह राज्य है हिमाचल प्रदेश। वो यहाँ से मंत्री भी रहे हैं, विधायक भी रहे हैं। टिकट इस बार उनके कहने पर बांटे गए हैं, बागी उनको दोषी ठहरा रहे हैं, तो उनका ही दायित्व है कि वो यहाँ पर पार्टी को जिताएं। अगर खुदा ना खास्ता यहाँ पार्टी हार जाती है तो उनके लिए एक बड़ा सेटबैक होगा, क्योंकि पार्टी ने दोबारा उन्हें अध्यक्ष बनाने का फैसला किया है। ऐसे में गृह राज्य में भी धूमल जी को टिकट ना देना या धूमल जी के कुछ करीबी लोगों को टिकट ना दे करके पार्टी के अंदर खलबली भी मची हुई है। तो फिलहाल एक लिटमस टेस्ट है जेपी नड्डा के लिए, जो कि विश्व की सबसे बड़ी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं। सहयोगी अशोक महाले और वीडी शर्मा के साथ Saurabh Shukla, NDTV India.